gajar ka halwa तो आप लोगों ने बहुत बार बनाए होंगे, बहुत बार खाए होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं इतनी इजी तरीके से और इतनी आसान तरीके से gajar ka halwa की recipe लेकर के आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। साथ ही कम से कम सामग्री का यूज़ करके आप स्वादिष्ट हलवा बना सकते हैं। इस हलवे को बनाने के लिए ना तो हमें मावा चाहिए, ना ही ghee चाहिए। बिना मावा बिना ghee का ये हलवा बन करके तैयार हुआ है और स्वाद इतनी लजीज है, बहुत ही स्वादिष्ट है। आप लोग जब बनाएंगे तो खुद आप लोगों को पता चलेगा, बनाने से पहले पता नहीं चलेगा, बनाने के बाद पता चलेगा। तो आइए फ्रेंड्स, बिना किसी देर का हम recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ललिता और स्वागत करती हूं आप सबका LALITA KITCHEN में। तो गाजर की स्वादिष्ट हलवा बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले ली हूँ एक के जी गाजर। तो फ्रेश लाल वाली गाजर है ये। गाजर को मैं अच्छे से धो करके पानी से छान ली हूँ। अब इसके छिलके हटा लेंगे और सारे गाजर को ग्रेट कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैं और भी अलग-अलग तरीके से गाजर का जो हलवा है आप लोगों के साथ बना करके शेयर की हूँ, तो उन सभी गाजर के हलवा का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। उसकी recipe का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूँगी, आप लोग ज़रूर देखिएगा, चेकआउट कीजिएगा। और सब अलग-अलग तरीके से बना हुआ है और ये तो इतना आसान है कि कोई आपको बनाने में प्रॉब्लम भी नहीं होगा और नहीं बहुत ज़्यादा हमें सामग्री चाहिए, नहीं इसमें ghee लगेगा और ना ही मावा लगेगा। बिना ghee का यूज़ किए हुए हलवा बना है और इतनी स्वादिष्ट लगेगी कि आपको लगेगा ही नहीं कि इसमें न तो ghee डाला हुआ है, ना इसमें ghee की ज़रूरत है और ना ही मावा की ज़रूरत है। आपको खाने के बाद लगेगा ही नहीं कि किसी किसी भी चीज़ का कमी है, इतनी स्वादिष्ट लगती है। तो ये देखिए, इस तरीके से मोटे वाले साइड से ग्रेटर से हम सारे गाजर को ग्रेट कर लेंगे। बहुत ही सावधानी से ग्रेट कीजिएगा क्योंकि कभी-कभी लग जाता है। तो इस तरीके से सारे गाजर को ग्रेट करके ले लेंगे। तो फाइनली फ्रेंड्स देखिए, मैं सारे गाजर को ग्रेट कर ली हूँ। अब गैस ऑन करेंगे और एक पैन रखेंगे गैस पे और इसमें गाजर को डालेंगे। हमें कुछ भी नहीं डालना है, डायरेक्ट जैसे ही पैन गर्म हो जाएगा हम उसमें कटे हुए गाजर को डाल देंगे और इन्हें मिलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए पहले हम गाजर को अच्छे से भून लेंगे। गाजर जैसे ही भून जाएगा, गाजर का बिल्कुल कलर जो है चेंज हो जाता है। आप लोग देख करके ही जान जाएंगे कि गाजर जो है भून गया है। तो जैसे जैसे गाजर भून जाता है वो उसकी जो कलर है वो अपने आप चेंज हो जाता है। तो ये देखिए, गाजर जो है तीन से चार मिनट के लिए मैं गाजर को भून ली और गाजर के कलर भी चेंज हो गए, गाजर भून भी गए हैं, आप लोग देख रहे होंगे। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे यहाँ पे चीनी। तो मैं एक कप चीनी ली हूँ। मी-, मीठा आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मतलब गाजर जब भून जाएगा तो बिल्कुल गाजर में पानी नहीं रहना चाहिए। आप लोग देख पा रहे हो कि तले में पानी बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल ड्राई है और भुना हुआ है। तो मैं चीनी को डाली हूँ। ऐसा नहीं कि गाजर में पानी है और आप चीनी डाल दिए, नहीं, गाजर को अच्छे से भून लेना है। गाजर जब आपकी अच्छे से भून जाएगी तो बिल्कुल भी पानी नहीं रहेगा, ड्राई रहेगा, सूखा सूखा रहेगा, बस जलना भी नहीं चाहिए। लो फ्लेम पे ढक करके गाजर को पहले अच्छे से भून लेना है, फिर इसमें चीनी ऐड करना है। चीनी डालने के बाद आप जैसे ही चीनी डालेंगे, इन्हें अच्छे मिलाएंगे, फिर से जो चीनी जो है बिल्कुल जो है पानी छोड़ देगा, आप लोग देखेंगे। तो फिर उसी पानी में गाजर के हलवा को हम पकाएंगे। तो देखिए चीनी जैसे जैसे मेल्ट होता जाएगा ये और भी लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। तो बीच बीच में हमें मिलाते रहना है, मिला मिला करके इसे बनाना है। तो ये देखिए इन्हें मैं सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से भून ली हूँ और चीनी बिल्कुल भी मतलब अंदर से चिपका भी नहीं है और इसमें ना ही पानी है, बिल्कुल ड्राई हो चुका है। चीनी जो भी था अच्छे से पक गया है गाजर के साथ। देखिए तले में आपको साइड में पानी बिल्कुल भी नहीं दिख रहा होगा। तो अब इस स्टेज पे हमें इसमें डालना है मिल्क। तो मैं हाफ लीटर मिल्क ऐड करूँगी इसमें। एक के जी में गाजर ले ली थी और एक के जी गाजर के लिए मैं half litre full cream milk ले रही हूँ। और मिल्क को पहले अच्छे से खौला लेना है, उसे खौलाने के बाद मिल्क को ऐड करना है। तो आप कोई सा भी मिल्क ले सकते हैं, लेकिन अगर फुल क्रीम मिल्क लीजिएगा तो और भी ज़्यादा अच्छा हलवा बनेगा। तो ये देखिए ये खौला करके ठंडा किया हुआ और जो भी मलाई वलाई रहेगा वो सारा डाल देना है इसी में, मिल्क में सारा गाजर के हलवा में डालना है। तो मैं हाफ के जी इसमें मिल्क डाल दी। अब मिल्क डालने के बाद और अच्छे से इन्हें पकाएंगे। इन्हें हम तब तक पकाएंगे जब तक ये रेड कलर का gajar ka halwa नहीं हो जाता है। मैं इसमें कोई फूड कलर यूज़ नहीं करूँगी। ओरिजिनल आपको जो बाज़ार वाली gajar ka halwa दिखते देखते होंगे आप, सेम वैसा ही आप लोगों को दिखेगा। और साइड साइड से किनारे किनारे मलाई को हटाते हुए हम गाजर के हलवा को पकाएंगे। तो ये देखिए बीच बीच में हमें इन्हें मिलाते रहना है और साइड साइड से जितने भी मलाई जमते जाएंगे सब हम हलवे में मिलाते जाएंगे। हमें कुछ भी नहीं चाहिए इसमें, ना ही मावा चाहिए ना ही ghee चाहिए। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप लोग एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा हलवा, एक बार बना लीजिएगा तो आपको लगेगा ही नहीं कि ये बिना मावा बिना ghee का बना हुआ है। हर चीज़ का स्वाद आपको इसमें मिलेगा। लेकिन हाँ, इस बात का ध्यान रखिए कि आपको फुल क्रीम मलाई वाली मिल्क का ही यूज़ करना है। तो ये देखिए एटी परसेंट जो है हलवा पक गया है, अब ट्वेंटी परसेंट और पकाएंगे। तो बीच बीच में हम इसे मिलाते हुए पकाएंगे ताकि तले में लगे ना। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे अस्सी परसेंट जब हलवा पक जाएगा तो डाल देंगे ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट में मैं किशमिश, बादाम और नारियल ले ली हूँ। आप चाहें तो अपने पसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं।
फिर से ढक देंगे और हलवा को अच्छे से पकाएंगे। हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं पकाएंगे, लो फ्लेम पे ही पकाना है। तो ये देखिए हलवा जो है हमारा परफेक्ट जो है बन चुका है और आपको बिल्कुल लग रहा होगा कि मावा का ज़रूरत लग ही नहीं रहा होगा, मावा भी आपको दिख रहा होगा इसमें और घी का भी ज़रूरत नहीं लगेगा। तो कितनी अच्छी रेड कलर हलवे की आ गई और बिल्कुल अच्छे से इसमें मिल्क जो है, मिल्क में ये गाजर जो है अच्छे से पक गया है और बहुत ही परफेक्ट हलवा हमारा बन गया है। अब एक बार और इन्हें अच्छे से मिलाएंगे और ढक देंगे। लास्ट में आप एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल करके गाजर के हलवा को एंजॉय कर सकते हैं या ऊपर से भी आप और ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। गैस को अब बंद कर देंगे। परफेक्ट हमारा स्वादिष्ट बिना मावा बिना घी का बना हुआ हलवा तैयार है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज की ये बिल्कुल सिंपल तरीके से बना हुआ gajar ka halwa, सिंपल है फ्रेंड्स लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट है। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बेहद पसंद आई होगी। पसंद आई होगी एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर न्यू होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, जिससे जब भी मैं कोई recipe अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। फ्रेंड्स, मैं फिर मिलूँगी एक न्यू recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।